अच्छा जोग हम यहां पे सवलात की बात कर रहे हैं है पर बोला के इसके नहीं कहा जा रहा है एक्वेशन ओफ है पर बोला इस 9x2-16y2 is equal to 144 the coordinates of Fokai will be सब्सक्राइब के coordinates हमें निकालने हैं सबसे पहले हमें यह देखना होगा कि यह कौन सा case है तो बिटा y2 negative है y2 negative है तो उसका मतलब है कि यह case 1 है सबसे पहला गाम के अगर्ण नहीं होता है हम equation को case 1 की equation जासे बनाना होगा x2 upon a2 minus y2 upon b2 is equal to 1 मतलब constant 1 होना चाहिए मतलब हम पूर equation को divide करा देंगे 144 से तो हर एक value जो है को divide जाएगी 144 से यह divide होगा तो यह x2 upon 16 आ जाएगा और यह जाएगा y2 upon 9 is equal to 1 1 सही है अब हमारे पास यह equation आ गई है इसको हम compare कराएंगे इस equation से तो x2 के जो नीचे value रिखी भी है वो value किस के बरापर है वो value जो है वो a square के बरापर है हमें हमें फोकाई के coordinates निकालने हैं फोकाई के coordinates निकालने के लिए हमें सी चाहिए होगा तो हमें पता है हाइब पुला में सी स्कॉर बडापर है a square plus b square के तो यह हो जाएगा 16 plus 9 सी स्कॉर आ जाएगा 25 मतलब सी हमारे पास आ जाएगा 5 हमें चाहिए फोकाई के coordinates होते है प्लस माइनस प्लस माइनस 5,0 यह हमारा answer कहलाएगा आजब इस सवाल में भी वही काम होगा कि तमाम values 144 से divided जाएगी पिछले सवाल जैसे ही है यह मद इसमें हमें क्या चाहिए vertices चाहिए तो हमारे पास वही बात है यह x square upon 16 आ जाएगा minus y square upon 9 आ जाएगा is equal to 1 इसको जब हम case 1 की equation से compare कराएंगे तो हमारे पास जो है वो नीचे वाली value मतलब a square आगे हमारे पास 16 मतलब b square आगे हमारे पास 9 अब अच्छों a हमारे पास आजाएगा 4 root ला देंगे दुनों sides पे vertices चाहिए तो बिटा हमारे पास case 1 के vertices क्या होते है प्लस माइनस एक कॉमा 0 तो यह हो जाएगा प्लस माइनस 4 कॉमा 0 यह हमारा answer क्या लाए अच्छों तो इस सवाज में आजसे पहले पैचानना होगा कि कौनसा case है आपके सामने है जो number of terms है यहाँ पर यह 5 है बिटा x square negative है पास terms x square negative है तो इसका मतलब है कि यह case 4 है सही है अब अगर हम आगे चलें तो case 4 हमें पता चल गया है हमें h और k की value चाहिए होगी h बराबर है minus coefficient of x upon 2 multiply by coefficient of x square मतलब minus coefficient of x minus 72 divided by 2 multiply by coefficient of x square तो हमारे पास का result आजाएगा minus 4 फिर हमें k चाहिए होता है minus coefficient of y upon 2 multiply by coefficient of y square बिटा यह वही तरीका है जो मैंने ellipse के अंदर भी बताया था same procedure यहाँ पे follow किया जाएगा बस equation में difference होता है कि x square या y square मैंसे कोई एक negative होता है है इलिफ्स में positive होते हैं दोनों हाइपर बुला में कोई एक negative होता है कोपिशन दो यहां रखना है मतलब 16 आपने रखती है तो इसका result आपके पास आ गया 3 अब आपको क्या चाहिए आपको चाहिए denominator of x square जो के बराबर है c upon coefficient of x square के और denominator of y square बराबर है c divided by coefficient of y square चाहिए बच्चों तो स्की का वही फॉर्मुला है जो हमने ellipse के अंदर भी स्रेमाल किया था coefficient of x square into h का square plus coefficient of y square into k का square minus given constant तो c आपकोपिशन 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 हमारे पास eq square minus given constant minus 144 तो यह माइनस का 144 प्लस आपकोपिशन backup अपकोपिशन आपकोफिशन हमारे पास क्या है बेटा जो value positive है वो a square है जो भी negative value है वो b square है minus की sign को छोड़के vertices निकालने के लिए हमें a चाहिए होता है मतलब a square बराबर हो गया 9k तो a बराबर हो जाएगा हमारे पास 3 गया तो vertices के coordinates बच्चों क्या होते है case 4k case 4k होते है h,k plus minus a तो h की जगह आ गया minus 4 k की जगह आ गया हमारे पास 3 plus minus 3 तो हमारे पास का result आ जाएगा minus 4, एक दफ़ा हम दोनों को add कराएंगे 6 और एक दफ़ा हम दोनों को minus कराएंगे मतलब 0 सवाल को solve करने का एक और रास्ता भी है क्योंकि vertices ऐसे points है जो कि hyperbola के उपर lie करते हैं तो हम क्या कर सकते हैं जो options आपके पास सवाल में महजूद होंगे उनको xy की जगह रख सकते हैं मतल險 x की जगह यह रखा और चेक कर लीए कि left hand side right hand side बराबर आ रही है या नहीं हो इसी तरीके से यह भी x y की जगह आपने रख vera अगर left hand side right hand side बराबर आ रही है या नहीं आ रही है तो तोनों रास्त में हैं जो आपको असान लगे अच्छा तो इस सवाल के इंदर कहा जा रहा है हमसे equation of a hyperbola is 25y square minus 16x square is equal to 400 the equation of its asymptotes will be asymptotes की equation निकालनी, asymptotes होते क्या है asymptotes ऐसी lines हैं जो के pass करती हैं center से सही है, hyperbola के center से pass करेंगी और यह lines hyperbola को approach करेंगी अगर आप देखें तो इनके दर्मियान में थोड़ा सा distance मौझब है मतलब इन दोनों के दर्मियान का जो distance होता है न यह distance tends to zero होता है मतलब यह distance जो है वो zero को approach कर रहा होता है लेकिन zero के बराबर नहीं होता वैसे तो यह topic federal board का है लेकिन क्योंके किताब के लिए स्क्राइब के लिए मैंने का कि इसको भी discuss कर लेते हैं अब इसके अंदर हमारे पास दो चीज़े होती है case one and case three के लिए इन lines का जो slope है वो plus minus b upon a होता है case two and case four के लिए in lines का slope plus minus a upon b होता है अब हमारे पास यह कौन सा case है यह case two है अच्छा बटा slope तो यह होता है equation निकालने के लिए हमें point और slope चाहिए होता है तो center के जो coordinates होते हैं वो x1, y1 होते हैं और इस पे हम point slow form का इस्तिमाल करते है equation निकालने के लिए तो हमारे पास यह equation है तमाम values को हम 400 से divide कराएंगे ताकि हमारे पास equal to 1 आ जाए तो यह y square upon 16 minus x square upon 25 is equal to 1 तो यह value y square के नीचे जो value है वो क्या हो जाएगी a square क्योंके case 2 है यह क्योंके x square negative है तो case 2 है case 2 equation होती है y square upon a square minus x square upon b square is equal to 1 तो a square यह हो गया, b square आपके पास यह हो गया, मतलब a आ जाएगा 4, b आ जाएगा आपके पास 5 तो y minus case 1 है बिटा तो case 1 के अंदर जो center के coordinates होते हैं 0,0 थे, case 2 है sorry case 1 और 2 के अंदर जो है वो center के coordinates 0,0 होते हैं तो y minus y1, y1 की जगा 0, m की जगा आगे आपके पास plus minus b upon sorry a upon b x minus 0 तो y is equal to plus minus a upon b x तो y आ जाएगा मैं पास plus minus 4 upon 5 x यह हमारे पास equation of asymptotes आ जाएंगी उसके बाद हम बात कर रहे हैं auxiliary circle की मतलब hyperbola का जो auxiliary circle होता है उसकी equation क्या होती है auxiliary circle की definition कहती है कैसा circle जिसका diameter बराबर हो जाए किसके जिसका diameter बराबर हो जाए transverse axis के ellipse के अंदर है तो major axis के आपको पता है यह vertices हैं hyperbola की vertices के दर्मियान में जो line होती है यह line क्या कहलाती है यह line कहलाती है transverse axis सहीर जो transverse axis है वो basically इस circle का diameter भी है मतलब इस circle का जो diameter है वो transverse axis के बराबर है और transverse axis की जो length होती है वो 2a के बराबर होती है अगर हमें circle की equation चाहिए तो circle का जो center है वो center वो ही होता है जो hyperbola का center होता है जिसको हम क्या कहेंगे circle का अगर center है तो इसको हम वैसे तो standard equation की अगर हम बात करें तो circle की equation निकालने के लिए standard equation का इस्तेमाल करते है x minus a square y minus b square is equal to r square पहले r निकाल लेते है diameter बराबर होता है twice of radius के तो हमारे पास r बराबर आ जाएगा a के तो r की जगा तो a आ जाएगा यहाँ पर क्या आएगा यहाँ पर मतलब जो a और b s की जगा पर center के coordinates आएगे अगर case 1 और case 2 है तो case 1 अगर case 2 है तो हमारे पास जो center के coordinates है वो 0 को मा 0 होंगे मतलब यह हो जाएगा x minus 0 का square plus y minus 0 का square is equal to a square तो x square plus y square is equal to a square यह equation of auxiliary circle बन जाती है अगर case 2 और sorry अगर case 3 और case 4 होगा तो center के जो coordinates होंगे वो h, k इस्तिमाल किये जाएगे कौन से case के अंदर case 3 & 4 के अंदर तो अब बात हो रही है equation of director circle of hyperbola सही है director circle क्या होता है एक ऐसा circle जो के किस पर बन रहा हो 90 degree के उपर बन रहा हो 90 degree के उपर बन रहा हो मतलब क्या मतलब कर्फ पे बनने वाले जो टेंजेंट्स हैं कि यह दोनों टेंजेंट्स जहां पे 90 degree का angle बनाएंगे मतलब दो ऐसे टेंजेंट्स जो के दोनों एक दुसरे को इंटर्सेक्ट कर रहे हो 90 degree पर मतलब हम कंपस को यहां रखें और इस पॉइंट तक फोलें जहां पे दोनों टेंजेंट्स इंटर्सेक्ट कर रहे हैं और एंगिल बन रहा है 90 degree और हम कंपस को गुमा के एक सरकल बना लें तो आइसे सरकल कुछ director सरकल के थे हैं धर बना डारेक्टर सरकल के अंदर जो सेंटर के कोडिनेट्स हैं वो आपके पास केस के हिसाब से होँगे 0 कॉमा 0 है तो केस वान एंड केस टू अगर एच कॉमा के हैं तो केस 3 या पर case 4 सब्सक्राइब दोनों गया है डारेक्टर सरकल की हमारी किताब में जो बात लिखी गई है इसके अंदर radius लिखा गया है कि root A square minus B square के बराबर है तो हमारे पास equation जब center origin पर है उसकी बात कर रहा है तो equation क्या बन जाएगी x minus A square plus y minus B square square is equal to R square ये equation होती है circle की अगर center को origin पर रख दे तो हमारे पास जो equation है वो कुछ ऐसी बन जाएगी whole square square से root कर जाएगा x square plus y square is equal to A square minus B square अच्छा तो बच्चों डारेक्टर circle ellipse का भी होता है सहीए पराबोला का भी होता है अभी वो भी मैं discuss करता हूँ अच्छा तो अब डारेक्टर circle की बात हो रही है डारेक्टर circle of ellipse सहीए आप देख लें बच्चों यहाँ पर ये line ये line आपको दिख रही है ये line आपको दिख रही है ये line tangent है ellipse पर ये line भी tangent ellipse पर ये line भी tangent ellipse पर और ये line ये ये सारी की सारी lines है वो ellipse पर tangent ये ये जो tangent है ये जो tangent है ये सारे के सारे जो angle बना रहे है 90 degree का बना रहे है मतलब जब ये intersect कर रहे है point पर तो जो angle बन रहा है वो 90 degree है तो किया क्या भई यहाँ पर था ellipse का center compass को उठा के center पर रखा एक point तक खोला और फिर इसको गुमा दिया तो हमारे पास एक circle बन गया जो कि director circle क्यालाएगा इस director circle का radius आपको याद रखना पड़ेगा कि बराबर होता है root a square plus b square के वही बात है कि equation depend कर रही है center के उपपर अगर center 0,0 है तो हमारे पास equation बन जाएगी x-a का square plus y-b का square is equal to r square square सरुख कैंसल हो जाएगा x square plus y square पराबर आजाएगा a square plus b square के अच्छा बच्छो पैराबोला का जो director circle होता है न वह basically assume किया जाता है एक ऐसा circle जिसका radius infinity हो तो उसका कोई formula exist नहीं करता अच्छा तो अब मैं बात कर रहा हूं जर्नल एक्वेजन ऑफ कानिक्स की क्या है बई एक्स square प्लस b y square प्लस 2hxy प्लस 2gx प्लस 2fy प्लस c is equal to 0 यह जो एक्वेजन है यह जर्नल एक्वेजन क्यालाती है कॉनिक्स की बिटा यह एक्वेजन मुक्तलिफ कर्व को रिप्रेजेंट करती है कब कब रिप्रेजेंट करती है देखो अगर क्या कहते हैं एच जीरो के बराबर होगा हमारे पास लेज दन जीरो होगा तो हम कहते हैं के यह एक्वेजन रिप्रेजेंट कर रही है सरकल को अगर एच स्क्वेजन मुक्तलिफ बराबर होगा जीरो के तो यह एक्वेजन रिप्रेजेंट करती है पैराबोला को अगर एच स्क्वाइर माइनस एबी लेज दन जीरो है खाली और एच जीरो के बराबर नहीं है तो यह एक्वेजन represent करती है ellipse को अगर h square minus a b greater than 0 है तो यह equation represent करती है hyperbola को यह वैसे तो जो मैंने properties लिखी है यह federal board की properties है असल में होता क्या है कि हम हर equation को देख के नहीं बता सकते कि यह equation parabola है ellipse है यह hyperbola है मिसाल के तौर पे अगर हम sin boat की बात करें तो sin boat में जो equation लाती है उनको देख के हम बहुत असानी से बता सकते हैं कि यह equation किस को represent कर रही है मैं यहाँ पे मुक्तलिफ equations लिख रहा हूँ अब बिटा एक रास्ता तो यह है कि आप इन प्रॉपर्टीज का स्थिमाल करें ए निकालें ए क्या है coefficient of x-square बी निकालें भी क्या है coefficient of y-square सही है आप ए और बी निकालें इन प्रॉपर्टीज में रखें और चेक कर लें कि क्या रिजल्ट आ रहा है अब देखें यहां पर एक्स वाई वाली टर्म नहीं है कहीं पर भी तो इसका मतलब एक्स जी लो होगा तो आप रखके देख लें कौन सी कंडिशन सेटिस्वाय होगा सिन्बोट के अंदर काम जो है वो जादा असान होता है आप देखके बता सकते हैं कि यह एक्वेजन किसको रिप्रेजेंट कर रही है देखो बच्चों अगर एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर का कोविशन सेम है मतलब अगर यहां टू है तो यहां भी टू है अगर यहां फोर है तो यहां भी फोर है अगर यहां फाइव है तो यहां भी फाइव है अगर सेम है तो यह एक्वेजन रिप्रेजेंट कर रही है सरकल को अगर x-p-square है या y-p-square x-p-square हो equation में y-p-square ना हो या y-p-square हो तो x-p-square ना हो तो ऐसी equation को हम कहते हैं कि यह represent कर रही है parabola को सही है अगर x-square और y-square का जो left-coefficient है वह same ना हो दोनों क्या है different कłem कि दोनो different होंगे और दोनों positive होंगे दोनों की same sign होगी न legitimate हो सकते हैं दोनों की same sign होगी दोनों different होंगे यह यह represent कर रहा है ellipse को दोनों की sine opposite शाइन होग और यह negative है जब भी opposite sign होगी x-square हो यह फिए οगा यह यह equation represent कर रही है है पर बोला को सब्सक्राइब अच्छा एक और बात में आप से करना चाहरा हूं हम एक और तरीके से बता सकते हैं कि यह equation जो है वो इलिप्स है पर बोला और उसको represent कर रही है अगर a और b बराबर है और h बराबर है 0 के मतलब यह दोनों सेम है x square और y square के coefficient सेम है और h 0 है तो यह represent कर रही होती है circle को अगर a 0 है या b 0 है अगर a 0 हो गया तो यह पूरी value खतम हो जाएगी y square वाली value बच जाएगी अगर b 0 हो गया तो यह पूरी value फतम हो जाएगी x square वाली value बच जाएगी तो ऐसे को हम क्या कहते हैं यह represent कर रही है परहुड़ा को a और b बराबर ना हो same sign हो तो यह क्या किसको represent कर रहा है यह represent कर रहा है ellipse को a और b बराबर हो भी सकते हैं और बराबर नहीं भी हो सकते हैं बस क्या होगी different signs होंगी दोनों की तो यह represent करेगा hyperbola को तो इस तरीके से आप जो ही बता सकते हैं कि किसको represent कर रहा है अच्छा एक और चीज़ा अंदर जो कि हमने भी डिसकस नहीं करीड़ा रहा है इसा है इसा है पर बोला जिसका ट्रॉंस एक्सेज बराबर हो जाए conjugate एक्सेश के मतलब 2a बराबर हो जाए 2bk मतलब a बराबर हो जाए पर बोला को हम रेक्टैंगलर है पर बोला कहते हैं सवाल इसका यह आता है एंदर के इसकी इसेंटरिसीटी बताओ जैसे निकालते हैं बाई हमें एलिप्स का एक फॉम्ला पता है हमें एक चीज और पता है कि की बराबर होता है सी अपने के तो ए बराबर हो जाएगा सी के क्योंगे डिवाइड हो रहा हमादा के मल्टिप्ला हो जाएगा इसका स्कॉाइर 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 इसकॉाइर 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 इस आपको याद रखना है